नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों 18 फरवरी शनिवार का दिन सभी शिव भक्तों के लिए एक अद्भुत महासंयोग लेकर आ रहा है, क्योंकि इस दिन महाशिवरात्रि है और महाशिवरात्रि मतलब शिव भक्तों के लिए सबसे बड़ा उत्सव होता है। सभी शिव भक्त बड़ी ही बेसब्री से इस दिन का इंतजार करते हैं। इस दिन mahadev के मंदिरों में भक्तों की भीड़ लग जाती है। सभी भक्त शिव जी से अपनी मनोकामना कहने के लिए और उनके दर्शन करने के लिए मंदिरों में जाते हैं। महाशिवरात्रि का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व बताया गया है। इसी दिन mahadev और माता पार्वती का विवाह संपन्न हुआ था। महाशिवरात्रि के इस पावन दिवस को कभी व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए यह दिन सबसे उत्तम माना गया है। इस दिन की गई पूजा और भक्ति कभी व्यर्थ नहीं जाती है। संसार के सभी मंदिरों में इस दिन mahadev स्वयं विराजमान रहते हैं। इस दिन mahadev की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। उनका जल तथा दूध, शहद आदि पदार्थों से अभिषेक करना चाहिए। दोस्तों, mahadev देवों के देव है, महाकाल है। इस समस्त संसार के कण कण में व्याप्त शक्ति शिव ही है। शिव ही आदि है और शिव ही अनंत है। शिव से ही ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है और ब्रह्मांड का अंत भी शिव के द्वारा ही होता है। सृष्टि का यह चक्र अनंत काल तक चलता है। शिव पुराण में कहा गया है कि इस ब्रह्मांड का निर्माण शिव से हुआ है। ब्रह्मांड के निर्माण होने से पूर्व अंतरिक्ष में एक विशालकाय शिवलिंग प्रकट हुआ और उसी शिवलिंग से इस संपूर्ण ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। उस शिवलिंग की पूजा सर्वप्रथम भगवान विष्णु और ब्रह्मदेव ने की थी। उनकी पूजा से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उस दिन को उनका सबसे अधिक प्रिय बताया है। तभी से उसी दिन को महाशिवरात्रि कहा जाने लगा। स्वयं परमेश्वर भोलेनाथ ने कहा है, जो भी मनुष्य इस दिन उनके निष्कल रूप शिवलिंग में उनकी पूजा करेगा, वे उन्हें उनके पुत्र के समान प्रिय होगा। संसार में मौजूद सभी पुराणों और शास्त्रों में महाशिवरात्रि का वर्णन मिलता है। महाशिवरात्रि का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना जाता है। यह व्रत मानव ही नहीं बल्कि देवता, दानव, पशु, ऋषि, मुनि, गंधर्व, अप्सराएं सभी रखते हैं। व्रतों में सर्वश्रेष्ठ यह व्रत समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला और कष्टों का निवारण करने वाला माना जाता है। यदि आप भी अपने जीवन के कष्टों को समाप्त करना चाहते हैं और सुख समृद्धि तथा धन संपत्ति की प्राप्ति करना चाहते हैं तो महाशिवरात्रि का व्रत अवश्य धारण करें। भगवान शिव को प्रसन्न करना कठिन नहीं है, क्योंकि शिवजी तो भोलेनाथ है। उन्हें प्रसन्न करने के लिए पंच पकवान, सुवर्ण माणिक मोती की आवश्यकता नहीं है, बल्कि एक बूंद जल से भी वे प्रसन्न हो जाते हैं। सृष्टि के कण कण में निवास करने वाले देवेश्वर mahadev को प्रसन्न करने के लिए पुराणों में बहुत ही सरल विधि का वर्णन किया है।
जो भी मनुष्य इस साधारण सी विधि से भगवान शिव की पूजा करता है, शिवजी उस पर शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। महाशिवरात्रि के दिन स्नान का महत्व बहुत अधिक होता है। इस दिन सुबह जल्दी जागकर स्नान करके शिवलिंग पर जल चढ़ाने से मनोकामना की पूर्ति होती है। शास्त्रों में कुछ ऐसी वस्तुओं के बारे में बताया गया है, यदि महाशिवरात्रि के दिन आप इन वस्तुओं को पानी में डालकर स्नान करते हैं तो आपकी दरिद्रता का अंत हो जाएगा। यह साधारण सी वस्तुएं अत्यंत चमत्कारिक है और महाशिवरात्रि के दिन इस वस्तुओं का महत्व बहुत अधिक बढ़ जाता है। महाशिवरात्रि के दिन सुबह जल्दी जागकर आप इनमें से किसी भी एक चीज को पानी में डालकर स्नान जरूर करें। सबसे पहली चीज है रुद्राक्ष। दोस्तों, रुद्राक्ष की उत्पत्ति mahadev के आंसुओं से हुई है। ये साक्षात परमात्मा के परम तेजस्वी आंसू है। अगर आप इन्हें जल में डालकर स्नान करते हैं तो आपके लिए यह बहुत ही फायदेमंद रहेगा। आप महाशिवरात्रि के दिन एक रुद्राक्ष ले और om namah shivay मंत्र का जाप करते हुए इसे नहाने के जल में डाल दे और उस जल से घर के सभी सदस्यों को स्नान कराएं। इससे परिवार पर लगी बुरी नजर तथा नाना प्रकार के रोगों का नाश होता है। एक मुखी रुद्राक्ष अत्यंत दुर्लभ होता है। यह समस्त सिद्धियां प्रदान करता है। इसके जल से स्नान करने से मनुष्य को स्वर्ग के समान सुखों की प्राप्ति होती है। द्विमुखी रुद्राक्ष mahadev के अर्धनारीश्वर रूप को दर्शाता है। इसके जल से स्नान करने पर पति पत्नी के जीवन में सुख शांति प्राप्त होती है। तीन मुखी रुद्राक्ष अग्नि स्वरूप माना गया है। इसके जल से स्नान करने पर ऊर्जा तथा बल की प्राप्ति होगी और रोगों का नाश होगा। चार मुखी रुद्राक्ष के जल से स्नान करने पर समस्त भौतिक सुख तथा धन संपत्ति एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। यदि घर में धन की कमी है, आर्थिक रूप से परेशान है, तो आप महाशिवरात्रि के दिन जल में चार मुखी रुद्राक्ष डालकर स्नान अवश्य करें। पंचमुखी रुद्राक्ष साक्षात शिव स्वरूप होता है। इसके जल से स्नान करने से समस्त पापों का नाश हो जाता है। छह मुखी रुद्राक्ष से स्नान करने से भय से मुक्ति तथा आरोग्य प्राप्त होता है। सप्तमुखी रुद्राक्ष के जल से स्नान करने पर देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। महाशिवरात्रि के दिन अगर आप नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करते हैं तो सभी पापों का नाश होता है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। इस दिन गंगा जल अमृत के समान होता है। माँ गंगा का उगम भगवान शिव की जटाओं से होता है, इसीलिए इस दिन भगवान शिव के जटाओं से निकली माँ गंगा के जल से स्नान करना श्रेष्ठ फल प्रदान करता है।
महाशिवरात्रि के दिन आप जल में थोड़ा सा नमक डालकर स्नान अवश्य करें। इससे आपके शरीर से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है और तन के साथ मन भी शुद्ध हो जाता है। इस दिन नमक के पानी से स्नान करने से रोगों से मुक्ति मिलती है और बुरी नज़र का प्रभाव भी कम होता है। सुबह नहाने के पानी में om namah shivay इस मंत्र का उच्चारण करते हुए एक चुटकी नमक डालकर उस पानी से घर के सभी सदस्यों को स्नान कराएं। इससे कई प्रकार के शुभ लाभ प्राप्त होंगे। इसके अलावा आप पांच मुखी रुद्राक्ष को स्वच्छ जल से साफ करके अपने बाएं हाथ में रखें और om namah shivay इस मंत्र का जाप करते हुए अपने मन की इच्छा को कहे और यह विचार करे कि यह चमत्कारिक रुद्राक्ष आपकी इच्छा को पूर्ण करेगा। उसके बाद इस रुद्राक्ष को शिव जी के चरणों में रख दे और दिन में कई बार उसके दर्शन करे। आपकी वह इच्छा निश्चित ही पूर्ण हो जाएगी। अन्य एक उपाय आप कर सकते हैं, आप काली मिर्च के साथ दाने अपनी हथेली में रखकर अपनी इच्छा को प्रकट करें और उन सात दानों को एक एक करके om namah shivay मंत्र का जाप करते हुए शिवलिंग पर चढ़ा दे। ऐसा करने से वह इच्छा पूर्ण हो जाती है। महाशिवरात्रि के दिन अगर आप गेहूं से बने पकवान भगवान शिव को चढ़ाते हैं और उस नैवेद्य का सेवन करते हैं तो जीवन में सफलता प्राप्त होती है और बिगड़े हुए कार्य भी बनने लगते हैं। यदि किसी बालक की स्मरण शक्ति कमजोर है, अगर कोई व्यक्ति मंद है तो उसे महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव पर शक्कर मिश्रित दूध की धारा चढ़ानी चाहिए। ऐसा करने पर बृहस्पति देव के समान बुद्धि प्राप्त होती है। यदि व्यक्ति किसी रोग से पीड़ित है तो उससे छुटकारा पाने के लिए महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव पर मधु से अभिषेक करे, अर्थात शहद से अभिषेक करे। इससे रोगों से छुटकारा मिलता है। महाशिवरात्रि के दिन चमेली के फूल से भगवान शिव की पूजा करने से वाहनों की प्राप्ति होगी, इसमें संशय नहीं है। मोक्ष की कामना करने वाले मनुष्य को महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव पर शमी के पत्र चढ़ाने चाहिए। सुंदर, गुणवान तथा चरित्रवान पत्नी की कामना करने वाले पुरुष को भगवान शिव पर बेला के फूल चढ़ाने चाहिए, इससे मनवांछित जीवन साथी की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप भी महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए ये उपाय अवश्य करें। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में om namah shivay लिखना न भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।